रुपा बाजवा दा नोवल साड़ी शौप दे दूसरे पाग दा तीस रांग मिसिस गुपता दे कार्च पांज मीने पहला व्याई होई आई शिल्पा नुँ होनी पता लगा सी कि ओधे गर्ब ठैर गया जोदो पांज मीने पहला शिल्पा इसका अर्चाई ता उदे मानंदर नमिया लाडियां वाले सारे शंके मौझूद सान उदा पती तरुन ठीक होएगा उदी एक बड़ी फैक्टरी सी ते लंबा सेत मनते खूब सूरत सी ऐस तो बिना होते शिल्पा दा सारा सारा तिन कामते रया करनेगे सारी गलों दी सास मिस्स गुपता अक्सी मत होगे सी कि 9-9-13 मस्याता ने प्यादा हो जाएगे इक दूजे ना लड़ाई संगर्ष रसोई दी सियासत ते जे इस तरह नावी हुवे तो मिसिस गुपता दी आसान दे मुताबक्के में पहुंच सकेगी इदा कारणे सी कि मिसिस गुपता बारे आम पर बावे सी कि बड़ी स्यानी मजा किया ते दुनियानू समझन वड़ी ओरत है शिल्पानू अपने बारे बहुते परम नहीं सन उन्हें स्कूल दे साली नहीं सगो कॉलेस्ट बताया एक साल भी बिना किसे दिल्चस्पी दे लंगाये सन ते उस शान्दार शादी दी उड़ी कर दी रही सी जेड़ी ओदे माप्याने छेती तो छेती कर देनी सी स्वाल ए नहीं के स्कूल जांक आले दा कोई मतलब सी क्योंकि उच्चे अमीर कारोबारी परवारानीय कुडियां दी पड़ाये च दिल्चस्पी नहीं सी हुन्दे पर शिल्पानू ता एवी पता सी कि उस्च होर भी कई कमिया हन उस्च अपनियां कुछ होर चे चेरियां पैनावर्गी चुस्त चलाकी भी नहीं सी वो बहुती खूबसूरत भी नहीं सी उधे वाल हलके जे पतले सांते सब्तो माडी गाले सी उधी अंग्रेजी चंगी नहीं सी उधी हाकच सब्तो वड़ी गाले जांदी सी कि उधा पिता जानेया पचानेया मीर वपारी सी उध जान दी सी कि उनु इस तो बेतर वर नहीं सी मिल सकना। उबड़ा मशूर परवार सी ते उदियांचे चेरियां पैनाने तरणनू देखन तो बाद किया सी कि उरता कू सलमान खान वर गा लगदा सी। उब उनु इकवारी मिली सी जदों अपनी मानू नाल लेकि उना देकार आया सी। पार्ती फोईदे कैप्टन अलशादी करनी पसांद किती सी। रुवेंदर कपूर नू हाले वी इस ते यकीन नहीं सी आ रहा। फिर वी उने कोशिश किती सी कि उदी निराश्या परगट ना होए। वो हर इक नू किया करदा सी कि उस कोड दो नहीं सगो छे परवारानों पालन जोगा पैसा है। सब तो बड़ी गाली है वो दी ती खोश रहे। वो क्या करदा सी वो बड़ी स्यानी कुड ए ते आस नहीं किती जा सकदी क्यों किसे वपारी दी वीवी बने ते सारा दिन कार बैठी रहे। शेलपा दे माता, पिता ने गाल सोण के एक दूजिन वाक्ख मारी। पर किसे ने भी कपूर दी गाल नहीं सी कटी, उन्हें क्या सी कि वो गाल दा त्यान रखेगा कि शादी करन तो बाद भी रीना दी जीवन शैली उसे तरहीं बनी रहे जिस तरहां दी हूने, शादी दे मौके बहुत सारे वपारग सौधे किते गए, महमाना ने आपस विच का सजावट करन वाले एक माहर नों कहके, अपने खर्चे थे नवी जोडी दे सौन कमरे नों सजाया सी, सजावट करन वाले ने इनू किसे रसाले जो देखके बिल्कुल नवीन तरीके नाल सजावट कीती सी, ते नों क्रीम ते पीला पिता शीओ हरा रंग कीता सी, चादर थे पर्दे वी एसे रंग दे सन सारे कमरे च विचह होया गलीचा बड़ा आराम ते सोफा, जिसते करीम ते हरे रंग दे गदे सान ते लोहे दा बने होया मेज सी, जिसते शीशा रख्या सी, शिल्पा दे माता पिता ने कमरे च नवा एर कंडिशनर भी लगा लिया सी, एस डाल आते ओदे पतीनू दित्ता सी, इना विच नगदी ग्यानी ते कपडे शामल साने इस तरहं कोई कारण नहीं सी, क्यो अपने नमी पर्वार्च सिर्चुक के ना रह सके, फिर्वी जदों ससांदा मामला होंदै ता कुझ वी ने क्या जा सकर, पर शिल्पानू किसी चीज तो डरंदी लोड नहीं सी, मिसस गुपता बहुत चुस्त सी, तो अपने नू नाल बिना मतलब कोई लडाई शुरू नहीं सी करना चांदी, उने बहुत सारे करांच लडाई हुंदी वेखी सी, जिस नाल परवार दे, सारे मेंबरांदी शांती पंग हुंदी सी, एदी थान ज पर नाल दी नाल इस गल ते वी तिखी नजर ते सक्त कंट्रोल रख दी, कि शिल्पा के में दिस्दी, पैन दी, वर्तों विहार कर दी है, शिल्पा नू एगल समझ वी आगी सी कि उने इस गल नू परवान कर लिया सी, सासते नूब चाले जो कुछ वापरदा उने सुन जानी है, इस तरहां दोवें जणिया ने अपने रिष्टे नू ठीक तरहां ने बाणा शुरू कर देता, हालांके इस रिष्टे दा तवाजन लगातार कायम रखन ले यतन करनी पैंदे सां, किते किते कुछ छो देनी पैंदे, कदे हलका जया तका, कदे थोड़ा जया कुराट, उदोवें एक दुझे नू समझन लगता हैं सां, ते पामें, दोवादी एक दुझे तू हलकी जी दूरी कायम सी, ते सदा कायम रहनी सी, फेर भी अपने दिन एक अठियां रहा के काफी चंगी तरह बितान लगी हैं सां, ते जदोवना दे पती काम ते चले जान प्सांद कर दी सी, अपने दोस्तां ते रिष्तेदारां सब्तो वधियां धिखवाली, सब्तो साफकार, सब्तो सुंधर कपड़े, होर सब कुझ, चोस्त द्रुस्त ये स्तराँ दिपावना, उन्हें पहलना तो स्वस्त चली आरी शिल्पास भी पार देती सी, जिस कारणो बिल्कुल ही नवे रंगच टाल गई सी उदो में जान दियां सन के उना नहीं बाकी दियां होर सारियां और ता नालो अबल रहने उन्नमे नवे खाने बढ़ों दियां फिर एक खाना चोटे-चोटे स्टील दे डबयांच पाके गवंडियां नुपे दियां फिर उना वल्लो बड़ी चमकिली सी तो अकशरी सोच दियां क्योओ बतानी की वर्त दियें अपने पेट ठीक रखनली यो लंबी सैर ते जान दियां ते आखरकार चीन्नी वस्तां दी विक्री वाली दुकान ते पहुंच जान दियां जितियो खुबसूरत चीनी लैंड शेड खरीद दिया जिना नालोन दा बैठक दा कमरा होर वी वदिया लग सके। गुपता ने किया क्यों ठीक मैसूस नहीं का रहा है। पारत आगी जड़ी दुपैर ते राद दा खाना बढ़ाँ दी सी। फिर अपने पती दे कपड़े आंदा टेर अपने सामने राके बिस्तरे दे बैठ इना दियां कले कले दियां तया मारन लगी। वो वत्तो वाद समा अपने कमरे चे बताउना चाँ पसंद कर दी सी। वो बड़ा आराम दे सी। इनुआ राम दे वनांच उदे माता पिता ने बहुत खर्च गेता सी। जदो बैठी तरुन दियां, एरो ब्रैंड दियां, कमीजां दियां तयां ला रही सी तर डॉक्टर ने उदी सास नूँ फोन करके उदे टेस्टां दे नतीजे बारे दसया। मिसिस गुपता नसी नसी अपने नूँ को लाई थे खुशी खुशी उनू दसन लगी। शिल्पा नूँ पामे अध़ पचदी आस सी फिर वी उसुन के बहुत हैरान होई। वो अपनी सासवाल वेख के मुस्कुराई, दोवा औरता ने एक दुजे नू जफी चलिया। मिसिस गुपता कैन लगी, मैं हुने जाके तेरे पापाई नू दस दिया। शिल्पा असी मगरों इस बारे लंबी गल बात करांगिया। जया कैन दे हुए उने शिल्पा दा मुड़ा थापड़या, प्यार नाल मुस्कुराई। शिल्पा कैन लगी, जी ममी जी। वो दी मुस्कुराट शिर्मेली सी, वो इस गालते खुश सी के शादी तो बाद, वो तो जी दी आस कीती जान दी सी, वो दा दूजा पड़ा उने पूरा कर ले। शिल्पा मानी माना आस कार रही सी के मुंड़ा होगे, एस नाले इस परवार चोदी थां सदाली पक्की हो जानी सी। जदो मिसिस गुपता जी टीवी देश शो नो अद उने इंदे टांगनल देख रहे, अपने पती नो एक खबर दसनली पहुंची, तो शिल्पा अपनी यां सोचां चो डुब गई, जदो बच्चा होण वड़ा होगे तो की करना चाहिदा है, उस पासों किस गल्दी आस कि जाएगी, खास किसम दा खाना ता होए गई, इस तो विना कोई औरत हर रोज उदियां लत्तां दी मालिश करन भी आया करेगी, उदियां बहुत सारियां चे चेरियां पहना होन कारके सब कासे दा उनुपता सी, पर होर की होएगा, उदे माता पिता दी परवार विच ता ग कुडी नहीं चाई दी, वो बुलन अपके सुची जा रही सी, वो दे हाथ बड़ी सुस्ती नल्पती दे कपड़े आनिया, तयान लारे सान, फिर उनी हेठों उच्ची अवास सुनियां लगदा सी, जिमें कोई बारले गेट नेडियों बोल रही सी, शिल्पा उठी, खिड बड़े चटे रंग दे फोल सान थी, वो अपने लाल नफरत परियाख खा नाड, ओदे कर दियां, खिड़कियां वल चाक रही सी, तया इस तरह कर दी होई, वो पागल कुट्टे वरगी लग दी सी, वो जो दो उची उची बोल दी सी, तो उदा पद्दा चेरा गुसे ना जारी रखिया, ताकि बारों को योनों देख ना सके, फिर हिठा खड़ी औरत ने कदामी गाडां कड़नियां शुरू कर देते हैं, ऐसे शबद बोलने शुरू कर देते हैं, जड़े शिल्पा ने, इस तो पहला कदे नहीं सी सुने, जा जिना शब्दानों वो दे परवार गेट दे बार सारे गॉंडियांनों सुना के ओ शबद बोल रही सी, शिल्पा काडी-काडी नल हे ठाई, जिते मिस्स ते मिस्टर गुपता खड़े सन, गुस्से वेच ते परेशान सन, ड्राइवर बार गया होया सी, नौकर सबजियां करेदनली बजार गया सी, बार दार होरवी उच्चा हो रहा सी, औरत हो नोना दे दरवाजे नू खड़का आ रही सी, कुछ चेरलाई शान्ती होई ते फिर नमे सेर्थो गाड़ा शुरू होगी है, गुपता, बड़ा ना, तुस्ता मंगते हो, तुस्ता ऐसे गिदड़ो जड़े मरे होए जानवरा दे तुनों गयान लगा, ए, कौण है तु, जा चले जा, ते फेरे देख दे होए कि बहुत सारे ग्वांडी बार अपो अपनियां, छत्ता दे खिड़कियां जखड़े सान, सोन रहे सानों वापस चला गया, कमला गाड़ं कड़ दी रही, रब करे तो अडेस कारते, कारते कार सने तुसी सारे साड मरो, तुसी पाणी दी बूंद बूंद ली तरस दे मरो, ते जदो अंदर आया तो ओधी पतनी फेक्टरी चे अपने पत्तर दा नंबर मिला रहे सी, ओधे चेरे दा रांगुड़े आसी, नंबर बिजी चल रहे आसी, तेरा पोत्तवी राक्षे, तेर एक पैर ते पार तर दी, कदे दूजे टे ते अजया कर दी हुई, अपने सौरे अवल बेख दी रहे, मिसिस गुपता ने फिर फोन मिलान दी कोशिश की ती, ओधे हंजू डुलन वाले सानों ने अपने पती नों बुच्छे, अरत कौन है, इन्या शुब गला क्यों कर रह से, फिर उन्हें अपनी साथ सुनों किया, जे तरुन दा फैक्टरी दा नमबर नहीं मिल रहे है, तो दा मुबाइल मिला लो, मिसिस गुपता ने काड़ी नाल नमबर मिलां दे हुए किया, हाँ हाँ मैं, पहला के उन्हा ये सोच लिया, मिस्टर गुपता ने देखिया कि पतनी साथ पुझ अपने पुटर नो रोंदे हुए दस्या, फिर उचिप करके त्यानाल सुन दी रही, तो दा पुटर दूजे पास यूं की कह रहे है, नालो सिर्वी हलों दी रही, हलकी जी राहत मैसूस कर दे हुए, उन्हें टेलिफोन रखिया थे, पती नो बे तर्ती बी ते उखड़ी है युवास कहान लगी, तर उन्हें कहनदा है कि साधे चो कोई बार नहीं जाएगा, वो कहनदा है कि आउरत दंगा कर सकती है, खबरियों पागल होई, उन्हें पुल्स सद्दर नो कहा है, तो पुलिस स्टेशन चो नो कोई जान दा है, वो भी कार आ रह इस सारा समा बार खड़ी औरत लगातार बोल दी रही थे, कदे उ दोश लौंदी, कदे उ गाड़ां कर दी रही, करीब दस मेंट मगरों पुलिस दी जीप आ गए, दोस पाईया ने तुरंती कमला नो हत कड़ी लाई थे, उन्हों जीप चो सोट लिया, जोई उन्हों लेक तानवाद कीता, तुरंत आन ते इनाम वज्जों हरेक नूं पांच पांच सो दा एक नोट देता, आखरकार जीप चली गए थे, सारे परवार ने सोख दा साले हैं, उ अंदर चले गए थे, जदो होना दा नोकर सबजियां दा थैला लेके बापस परते हैं, तो उस वेले उस वाल रोस नाल वेखन लगे, जिम्यों कसूरवार होवे, परोणा उनू कुछ ना, किहा कुछ ना, सिरफ चाब ना अनदा होकम देता, शेल्पा ने परेशान दिखाई जन्दे होए, ति अपनी कल्पना ची, अपने बच्चे नूं गोदी चिखड़ों दे होए, अपन खुशबूदार चापीन लगे, ता सारा परवार शान्त होया, फिर तरुन नूं एक खुशी पर खबर दसी गई, कि वाप बनन जा रहे है, वो मस्कुराया ति शिल्पा वल देख्या, शिल्पा शर्मा गई, तरुन ने बाकी दे दिन दी, छुटी कर लई ती, जोदों ओ अजी क्यों आई, तरुन ने एक हाथ शिल्पा दे चेरे दे लाया, दुझे नालो दी ठोड़ी उपर कर दे होया, किसे गल बारे चिंता ना कर, मैं किसे नो भी तैनो नूं नुकसान पुचाण नी देंगा, तु मेरे को बिल्कुल ठीक थाग है, किसे तरा अदा तना ओ, तेरे लही ते बच्चे लिए बुरा रहेगा, अज जो कुछ होया, उनू फूल जा, ठीक है, ठीक है, शिल्पा ने अखांच हंजू लिया के मुस्क्रोंदी होई सिर्ह लाया, उदे सारे शंके जान दे रहे तो पती वल बेख के मुस्क्रोंदी कैन लगी, मैंनू तेरे न जी दे बॉर्डर ते कडाई कीती सी, इसाड़ी उदी सास्वलो दिती गई, पहली साड़ी सी, खाना खांदे समय तारुन ने अपने आपनों तसली दिती के ग्रेणी ते नून दे तौर ते उदी पत्नीनू बहता कामनी करना पहर रहा, उदो तको दिन वेले होई ना खु नी कुल चला गया, जदके दूजा उत्ते बठा, सस्ती रम पीनदा रहा, ते रेडियो दे गाने सुनदा होया, सोचदा रहा, स्वेर विले उनू छड़न तो पहला एक वार, कमला नाल फेर बलातकार करेगा, अगली स्वेरे, कमला लड़ खड़ों दी बार निकली, कार च चले गए, चंदरों दी डीक कर रहा, से, चंदर ती आखा जो हंजू वह रहे सन, ते लाल हुईया, पञ्या सान, उन्हें कमला दे मूँ ते जोर दार चपेड़ मार दे हुए क्या, ताहूं तू एक कुछ भी करेंगी, सारी सारी रात शराब पी के पता निकिते रहनी है, क दी आखां कमजोर ते गुसेलियां, ते नाल दी नाली हारियां हुईयां वी लगदियां सन, कमला दी आखां दे हेठां वी काले दाइरे सन, पर आखां बिलकुल खाली ते तसियां हुईयां सन, तनवाद चल्दा